हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आप कैसे हो? उम्मीद है आप सब अच्छे हैं। देखो आज Assam CEE का Counselling स्टार्ट हो चुका है। कैसे ऑनलाइन फॉर्म को फिलअप करना है वो सारे डिटेल में आपको बताने वाला हूं। जैसे आपको मैंने प्रॉमिस भी करा था, आज रात तक आपको पूरा डिटेल आपको मिल जाएगा। तो welcome back to my channel, मैं हूं खैरुल और आज आपके सामने मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें लेके आया हूं। बच्चों का इतना कंफ्यूजन है, कैसे करें, कैसे ऑनलाइन फॉर्म को फिलअप करें, कैसे चॉइस को सर फिलअप करें, कहां से जाके उसको लॉगिन करें, वगैरह वगैरह चीजें हो रहा है। बच्चे पैनिक कर रहे हैं। अब ये भी पूछते हैं कि सर कब से Counselling है, मतलब पाँच से दस तारीख के बीच में किसी दिन हम अगर हम इसको फिलअप करें तो चलेगा क्या, ये सारे चीज, वो सारे क्वेरीज भी मैंने आपको पहले भी आ, आज का जो लाइव वीडियो था उसमें भी बताया दिया, फिर भी बता देता हूं बच्चों, पांच तारीख से दस तारीख तक आप किसी भी दिन आप उसको भर सकते हो, अपना डॉक्यूमेंट को भर सकते हो। लेकिन फाइनल सबमिशन के बाद अगर आपने कुछ गलतियां कर बैठे हो तो फाइनल सबमिशन के बाद उसको आप चेंज नहीं कर सकते हो। तो जब भी आप फिलअप करोगे उसको पूरा शांत दिमाग से और अच्छे से उसको करने का कोशिश करो। अगर वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक करिएगा, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा बच्चों, है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बच्चों देखो, सबसे पहला यहाँ पे जब आप डीटीई मतलब www.dteassam.gov.in पे क्लिक करोगे तो उस सिचुएशन में आपको पूरा एक इंटरफेस आता है। वो क्या इंटरफेस आएगा मैं आपको बताने वाला हूँ, दिखाने वाला हूँ, सारे डिटेल आपको बताऊंगा यहाँ पे। तो ये एक इंस्ट्रक्शन है, इस इंस्ट्रक्शन को जो जरा आराम से देखो भैया, यहाँ पे बोल रहा है submission of choice of institute and branches. यहाँ पे आपको करना इंस्टीट्यूट एंड ब्रांच कैसे आपको चॉइस करना है वो इंपॉर्टेंट बताया जा रहा है। अगर कोई बच्चा यहाँ पे not complete, student does not complete the below mentioned steps online counseling, his or her admission process will be treated as incomplete. So आपका सीट जो है वो नेक्स्ट जो आपके पीछे वाला जो कैंडिडेट है उसको दिया जाएगा मेरिट लिस्ट के हिसाब से, ठीक है। तो सबसे पहला स्टेप होता है आपको लॉगिन करना है। तो डीटी का वेबसाइट में जाओ, आप लॉगिन करो। अब लॉगिन करते वक्त आपको एप्लीकेशन नंबर मांगेगा, जो आपका फॉर्म फिलअप करते वक्त आपका एप्लीकेशन आया होगा टू जीरो वन जीरो करके एक नंबर है बड़ा सा, उस नंबर आप यहाँ पे फिलअप करना है। और आप यहाँ पे जब पासवर्ड डालोगे तो पासवर्ड में यहाँ पे पासवर्ड नहीं, सिर्फ डेट ऑफ बर्थ भी मांग लेता है, तो अपने डेट ऑफ बर्थ भी यहाँ पे पुट करना है। फिर नीचे लॉगिन ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। लॉगिन अपने करने के बाद आपको डिटेल यहाँ पे भरना है। डिटेल भरते वक्त आपको सारे डिटेल, आपका ट्वेल्थ का मार्क्स, फिर आपका क्वालिफाइंग एग्जाम का मार्क्स, आपका पप्पा का जो भी आपका कैटेगरीज वगैरह वगैरह सारे डिटेल आपको यहाँ पे फिलअप करना होता है बच्चों। मैं आपको बताऊंगा, इंटरफेस दिखाऊंगा, है ना। तो दूसरा स्टेप आता है documents uploading along with undertaking, मतलब आपको अंडरटेकिंग भी आपको अपलोड करना है। इंस्ट्रक्शन के पीछे जो तीसरा पेज है उसमें आपको एक अंडरटेकिंग दिया हुआ है, वो अंडरटेकिंग आपको वहां पे लिखना है और फिर इसको आप फोटो खींच के उसको भी अपलोड करना है। तो स्टेप थ्री जो है वो फिलिंग आप Preference of institutes and branches in order to the preference. आपका जो प्रेफरेंस होएगा अपने हिसाब से, आपको कहाँ मिल रहा है वो सब छोड़ो, अपना प्रेफरेंस के हिसाब से आपको फिलअप करना जरूरी है। आपको जो भी ब्रांच में जाना चाहते हो, जिस कॉलेज में आप जाना चाहते हो, उस कॉलेज में ही आप इसको फिलअप करना है बच्चों। It is not mandatory to fill up the all the preference by candidate, therefore candidates are, are directed to fill the choices only which he is interested to study. जहां पे interested हो वहां पे आपको fill up करना है, उस choice को भी आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको फाइनल सबमिशन आ जाएगा। तो ये चारों स्टेप है बच्चों, ये चारों स्टेप आपको अच्छे से देखना है। ओके, सो पार्ट बी मैं आपको दिखाता हूं रिपोर्टिंग फॉर एडमिशन। Counselling हो गया, उसके बाद आपको क्या करना है, एडमिशन लेना है। Candidate are to proceed for the following steps only after provisional allotment of seat. आपका जब सीट अलॉटमेंट हो जाएगा उसके बाद आपको क्या करना है, रिपोर्ट करना है जिस कॉलेज में आपको मिला होगा। तो स्टेप फोर यहाँ पे क्या है, uploading the acceptance letter along with part A format available in the information brochure regarding acceptance of provisional allotment of institute and branch. आपका जो जिस अलॉटमेंट आपको किया गया है उसका एक्सेप्टेंस लेटर आपको फिल करना है और फिर आपको वहां पे जाके रिपोर्ट करना है बच्चों। मतलब अब जब आप यहाँ पे अलॉट अपलोड कर लोगे तो रिपोर्ट हो गया है ना। सो सिक्स्थ है यहाँ पे reporting for final admission to respective institute where candidates is admitted. आपको ये रिपोर्ट करना जरूरी है, अगर नहीं करोगे तो दूसरा कैंडिडेट को दिया जाएगा, वो पहले भी बोला गया है। तो अब एक एक स्टेप मैं आपको बताता हूं। सबसे पहला स्टेप होगा ऑनलाइन लॉगिन करना है। तो ऑनलाइन लॉगिन आपको डीटीई का वेबसाइट में जाओगे तो नीचे आपको मिलेगा एक सी डबल ई का इंस्ट्रक्शन वगैरह, मैं आपको दिखाता हूं क्या करोगे। डीटीई का जब वेबसाइट आप क्लिक करोगे तो उस सिचुएशन में आपको ये आने वाला है counselling portal for C double E 2020। यहाँ पे आप क्लिक करोगे, क्लिक करते ही आपको ऐसा एक इंटरफेस नजर आएगा। तो इस इंटरफेस में जाओगे, अपना एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे पुट करोगे और फिर आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे पुट करोगे, then log in करोगे। ये समझ में आता है। उसके बाद आपको क्या है, ये सारे चीज आपको फिलअप करना पड़ेगा। जैसे सी डबल ई का रिजल्ट यहाँ पे आपका रैंक इन लुक खुद दे देगा। मान लो किसी का 1900 हो गया, किसी का 44 है, किसी का 01 है, उस हिसाब से ऑब्टेन मार्क्स कितना है वो भी अपना चेक कर लेना, चेक करके वहां पे सही पुट करा के नहीं वो भी आप देख सकते हो, है ना। उसके बाद बेसिक डिटेल जैसे कैंडिडेट्स का नेम हो गया, फिर डेट ऑफ बर्थ हो गया, आप कंफर्म करना है, फिर कंफर्म डेट ऑफ बर्थ हो गया, फिर यहाँ पे आपका जेंडर है, फीमेल मेल जो भी है। इसके बाद रिलीजन आपका लिखना है, नेशनलिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, फादर्स नेम, मादर्स नेम, ये सारे चीज़ है। फिर आपका जो भी पेरेंट्स का फ़ोन नंबर आपको चाहिए होगा। फिर एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस, यहाँ पे लास्ट एग्जामिनेशन पास यहाँ पे आपको लिखना है, आप किस एग्जामिनेशन को पास करके आए हो वो यहाँ पे फिलअप करना है। टोटल मार्क्स यहाँ पे फिलअप करना है, ऑब्टेन मार्क्स यहाँ पे फिलअप करना है, परसेंटेज फिलअप करना है, then class और division, first division, second division, जो भी हिसाब से आया हुआ है वो सारे चीज़ आप यहाँ पे फिलअप करोगे बच्चों। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा, जैसे यहाँ पे और भी बहुत सारे डिटेल रहेगा। फिर कैटेगरी सिलेक्शन यहाँ पे आपको लिख करना है, येस अप्रोप्रिएट करना है। यहाँ पे कास्ट कौन सा होगा, ओबीसी, एमओबीसी, ये सारे चीज आपको नो येस जो भी आएगा उस हिसाब से आपका जिस कैटेगरी में आते हो उस कैटेगरी को आपको फिलअप करना है। Then आपको सेव एंड कंटिन्यू को क्लिक करना है बच्चों। जब सेव एंड कंटिन्यू को आप क्लिक करोगे उस सिचुएशन में आपको फाइल अपलोड, जैसे आपने डॉक्यूमेंट्स जो भी चीजें हैं, आपको इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स जो जो चीजें मांगा गया है वो सारे चीज आप यहाँ पे अपलोड करोगे, ठीक है। अब ये डॉक्यूमेंट को अपलोड करने के बाद आपको preference of institute and branch को भी फिलअप करना है बच्चों, अपने प्रेफरेंस वाइज। जैसे मान लो आपको एईसी में मिल रहा है मैकेनिकल, तो आपको एईसी मैकेनिकल पहला, मतलब अब अपना प्रेफरेंस वाइज मैकेनिकल डालो पहला प्रेफरेंस में, फिर एईसी मान लो सीएस में जाना चाहते हो तो फिर सीएस डालो, फिर सिविल में जाना चाहते हो उस हिसाब से आपको, या फिर आप जेईसी को भी इंक्लूड करना चाहते हो तो जेईसी, उसके बाद उसका ब्रांच, कौन सा ब्रांच में आप जाना चाहते हो, ये सारे चीज आप यहाँ पे लिख करोगे, ठीक है। अब ये हो गया। उसके बाद आपको इसको प्रीव्यू करना है, फॉर्म को आप प्रीव्यू करोगे, उसके बाद आपको फाइनल सबमिट करना है बच्चों। तो ये सारे प्रोसेस हो गया। उसके उससे बीच में भी कुछ कुछ चीजें हैं जो आपको जानना जरूरी है, मैं यहाँ पे बताना चाहता हूं। आप यहाँ पे देखो filling up the candidates particular, जैसे candidate are to provide marks secured, यहाँ पे क्लास ट्वेल्थ का ओवरऑल डिप्लोमा जो भी आप ग्रेजुएशन एनीथिंग आपको जो भी करा है वो सारे आपको यहाँ पे लिखना है। Then document uploading जो ऑप्शन है, सेकंड ऑप्शन आता है, उसमें आपको क्या करना है, सी डबल ई का admit card and score card, या फिर आप रैंक कार्ड बोल सकते हो। एज प्रूफ के लिए आपको क्या H S L C pass certificate और एडमिट कार्ड आपको डालना है। यहाँ पे एक बच्चे को, कुछ बच्चे कमेंट भी करते हैं सर एडमिट कार्ड अभी हमारा गुम हो गया है, आपके पास पास सर्टिफिकेट तो है, उसको आप डाल दो। फिर ट्वेल्थ का मार्कशीट जो है वो आपको डालना है, ओवरऑल डिप्लोमा, क्योंकि यहाँ पे लेटरल एंट्री का भी Counseling हो रहा है, उस हिसाब से आपको डिप्लोमा का भी मार्क्स यहाँ पे डालना है। ग्रेजुएशन मार्कशीट जैसे आप एमसीए का जो यहाँ पे एंट्रेंस हो रहा है उसके लिए यह है। उसके बाद तीन हो गया आपका, फिर आ रहा है चौथा वाला जो proof of permanent residential certificate, जो परमानेंट रेसिडेंट ऑफ आसाम का हो आप, वो आपको प्रूव करना है। जैसे all categories except central government employee category permanent residence certificate यहाँ पे आप देख सकते हो ऑफ कैंडिडेट और father, BPL card of parents और other relevant document indicating permanent resident of Assam. आपका या फिर अपना पप्पा का यहाँ पे आपको रेशन कार्ड, बीपीएल कार्ड जो भी चीजें हैं वो आप यहाँ पे डाल सकते हो। सॉरी रेशन कार्ड नहीं, मतलब जो रिलेवेंट डॉक्यूमेंट है जैसे पासपोर्ट भी शो कर सकता है, आधार कार्ड भी आपका इधर परमानेंट रेसिडेंट ऑफ आसाम हो ये शो कराता है, तो उस हिसाब से आप इसको डाल सकते हो। मान लो अगर आपके पास अपना पीआरसी नहीं है, बहुत बच्चों के पास पीआरसी नहीं है, बहुत बच्चे ऐसे हैं उन्हें क्या करा पीआरसी के लिए अप्लाई करा है लेकिन अभी तक पीआरसी नहीं मिला, तो वो बच्चे ये भी कर सकते हैं कि अपना पापा का पीआरसी डाल दो, नहीं तो अपने पास कुछ रिसिप्ट तो एक्नॉलेजमेंट लेटर कुछ दिए होंगे आपने अप्लाई करे हो उसका अब डाल सकते हो, क्योंकि कुछ टाइम लिमिट के अंदर आपको ये सारे चीजें फिलअप करना पड़ेगा, आपको दिखाना पड़ेगा, आपको शो करना पड़ेगा, राइट। अब जो for central government employee categories permanent resident certificate of candidate, father, BPL card of parents, other relevant documents indicating permanent resident of outside Assam. जो आउटसाइड आसाम का है आपको भी यहाँ पे डालना है बच्चों, ऐसा नहीं कि सिर्फ आसाम के बच्चों, पीआरसी सबको डालना है, ठीक है। ओके, सो अब यहाँ पे आ रहा है फिफ्थ वाला जो category certificate if any as applicable. आप यहाँ पे जानते हो इंफॉर्मेशन ब्राउचर में आपको जो भी कैटेगरीज के बारे में बात किया गया वो सारे कैटेगरीज आपका यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा बच्चों, क्योंकि हमने एक चीज़ देखा था कैटेगरीज का यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा था, यहाँ पे देखो आप ये वेल्ड हो गया, फ्रीडम फाइटर हो गया, यहाँ पे स्पोर्ट्स कोटा हो गया, स्पोर्ट्स कोटा भी आप ये एस डाल सकते हो, एनसीसी कोटा हो गया, फिर ये सारे चीज़ें जो भी चीज़ें हैं आप सारे यहाँ पे आपको डालना है बच्चों, अपने हिसाब से अपना जो भी कैटेगरीज के हो आप उस कैटेगरी का यहाँ पे नाम डालना है और अपना डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। Character certificate from the last passed institute, ये वो लास्ट पास्ट इंस्टीट्यूट, बहुत बच्चे पूछते हैं सर कोचिंग सेंटर से लाना है क्या? ऐसा नहीं, कोचिंग सेंटर में आपने पढ़े पढ़ के पास वोस नहीं किए, वो कोचिंग सेंटर वाले सिर्फ टेस्ट ही लेते हैं, है ना। आपने क्वालिफाइंग एग्जाम जैसे आपने ट्वेल्थ पास करा, जैसे आपने लेटरल एंट्री का हो तो आपने डिप्लोमा कहीं पे पॉलिटेक्निक कॉलेज में आपने पढ़ा होगा, या फिर आप एमएससी में एडमिशन ले रहे हो तो बीएससी आपने कभी पढ़ा होगा ना, तो वहां से आपको करेक्टर सर्टिफिकेट चाहिए। Optional for academic session 2020-21, यहाँ पे जो 2021 का जो है वो ऑप्शनल है। अब गैप सर्टिफिकेट जो है, गैप सर्टिफिकेट आपको चाहिए अगर आपने गैप लिया है तो उस सिचुएशन में मैं आपको और एक चीज़ बता देता हूँ, मेरा जो लास्ट मैंने लाइव लिया था उस लाइव वीडियो के जो पिन कमेंट है उसमें मैंने गैप सर्टिफिकेट का एक फॉर्मेट डाला है बच्चों, तो वो फॉर्मेट आप लेके उसको फिलअप कर सकते हो अपना, जैसे ward commissioner, member of ward commissioner का आप साइन ले सकते हो, उसमें नोटरी का साइन ले सकते हो, गाँव पंचायत मेंबर का साइन ले सकते हो, और फिर आप इंचार्ज पीएस का भी ले सकते हो। मतलब अब ये यहाँ पे आपको गैप सर्टिफिकेट बनाना है, क्योंकि गैप सर्टिफिकेट is important, क्योंकि आपने कंटिन्यू करा या नहीं वो चीज आपको देखना चाहते हैं इन लोग। Okay, so 8 number part A, candidates detail with parents declaration, जो डिक्लेरेशन है यहाँ पे एक डिक्लेरेशन होगा, अंडरटेकिंग जो है वो आपको यहाँ पे अपलोड करना है। नाइन्थ हो गया अपलोडिंग ऑफ अंडरटेकिंग, जैसे candidate must upload undertaking in the format given below regarding, यहाँ पे देखो personal information, preference of choice, institute branch, after signing by him and her, countersigned by the parents and guardian. ये आपको अंडरटेकिंग आपको अपलोड करना है बच्चों। ये 9 आपको डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है, 9 डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है। अगर आप कैटेगरी को नहीं हो तो आप मत करो, आप करेक्टर सर्टिफिकेट नहीं है तो उसे जो यहाँ पे आप देख रहे हो 2021 का जो सेशन है उसके लिए ऑप्शनल है, अगर है तो आप अपलोड करो, नहीं तो छोड़ सकते हो। तो यहाँ पे तीसरा स्टेप देखो, यहाँ पे filling of choices institute and branches, यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छे से यहाँ पे फिलअप करना है। आपका जो प्रेफरेंस ऑर्डर है उस ऑर्डर से ही आपको यहाँ पे फिलअप करना है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो वेरीफाइड ऑनलाइन होने के बाद अगर आपको इन ऑर्डर दिखा रहा है तो उस सिचुएशन पे आपको क्या करना है, जो प्रेफरेंस है वो अपना डालना है। प्रेफरेंस वाइज ही आपको सीट अलॉटमेंट किया जाएगा और सीट अलॉटमेंट होने के बाद आप उसको चेंज नहीं कर सकते हो। जो अपना इच्छा जो होगा, जिस ब्रांच में आप पढ़ना चाहते हो, जिस कॉलेज में जाना चाहते हो, उस कॉलेज का प्रेफरेंस वाइज आप यहाँ पे फिलअप करो बच्चों, यहाँ पे गड़बड़ नहीं करने का है। तो final submission, after completing all the steps mentioned above, the candidate must submit the form finally by selecting the submission button. यहाँ पे सबमिशन बटन होगा, वहां पे आपको सिलेक्ट करना है, else the filling of the counselling form will be incomplete, तो आपका एडमिशन नहीं मिलेगा। अब अगर इसको फाइनल सबमिट नहीं करोगे तो उस सिचुएशन में आपका एडमिशन नहीं होने वाला है। तो फिफ्थ स्टेप देखो यहाँ पर, reporting for admission and uploading acceptance letter regarding acceptance of allotted institute and branch candidate who do not submit, यहाँ पे देखो डिक्लेरेशन टू और who select option four, that is candidate who reject the allocated seat will not be considered in the subsequent round of allotment. ये चीज आपके दिमाग में रखना है, ये वाला भैया बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। स्टेप सिक्स देखो यहाँ पे, reporting the respective institution where the candidate is admitted. ये स्टेप सिक्स है, candidate must report the respective institution where he admitted on the date of reporting to the institution for final admission. आपको फाइनल एडमिशन के लिए रिपोर्ट करना पड़ेगा कहाँ पर, आपको जिस इंस्टीट्यूट में अलॉटमेंट किया गया उस इंस्टीट्यूट में जाना है और आपको फाइनल अलॉटमेंट, फाइनल एडमिशन वहीं पे लेना है बच्चों, ठीक है। दिमाग में ये गुस्सा है, ओके। इतना सारे चीजें मैंने आपको बता दिया, ये हो गया बच्चों। अब यहाँ पे सारे स्टेप्स हो गया, आपको अपलोड करना है, आपको फिल करना है चॉइस को, फिर फाइनल सबमिट करना है एक्सेप्टेंस लेटर को, अगर अलॉटमेंट मिल जाए तो उसके बाद एक्सेप्टेंस लेटर को भी आपको आ, उनको सबमिट करना है, फिर रिपोर्ट करना है बच्चों। ये सारे चीज हमारा हो गया और मैंने यहाँ पे डिटेल आपको बता दिया। डीटी का वेबसाइट में जाओगे ये इंटरफेस आएगा और यहाँ पे आपको क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर, फिर डेट ऑफ बर्थ आपको डालना है, फिर आपको ऐसे एक फॉर्म आ जाएगा जिसमें सबसे पहले रहता है कुछ चीजें ऊपर लिखा हुआ रहता है, सी डबल ई ट्वेंटी ट्वेंटी का रिजल्ट यहाँ पे लिखना है, बेसिक डिटेल यहाँ पे लिखना है, फादर मदर्स नेम, वो सारे चीजें, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, और भी आपने क्लास ट्वेल्थ में कितना मार्क्स लेके आए हो, कितना सब्जेक्ट में, कौन सब्जेक्ट में क्या क्या चीजें लाए हो, एक सिटिंग में आपने पास करा या नहीं, ये सारे चीजें आपको यहाँ पे फिलअप करना है। उसके बाद कैटेगरीज आप सिलेक्ट करना है, तो कैटेगरी आपको जिस कैटेगरी का हो उस कैटेगरी का नाम यहाँ पे लिखना है, फिर यहाँ पे सेव कंटिन्यू करना है, फिर अपलोड करना है फाइल्स को, फिर आपको यहाँ पे filling the filling up of preference of institute and branch यहाँ पे करना है एंड प्रीव्यू करना है, फिर फाइनल सबमिट करना है बच्चों। तो ये सारे चीजें आपके पास हो गया। ओके, ऑल द बेस्ट बच्चों। कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट करके पूछो, मैसेज करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये सारे था, आप दस तारीख से पहले इसको कर लेना, उसके बाद रिजल्ट आएगा, अलॉट कर देंगे। तो थर्टीन से पहले आपको एक्सेप्टेंस लेटर डालना है, ये तो आपने पहले ही जानते हो। और फिफ्टीन से आपको ऑनलाइन क्लासेस भी स्टार्ट हो जाएगा, तो एडमिशन आपको उससे पहले लेना है। अगर ऑनलाइन क्लास आप ज्वाइन नहीं कर रहे हो, अटेंड नहीं कर रहे हो विदाउट एनी वैलिड रीजन, तो उस सिचुएशन पे आपका जो सीट है वो दूसरे को दिया जाएगा, वैकेंसी बनाया जाएगा और दूसरा आदमी को दिया जाएगा, ठीक है। Okay, bye bye and take care बच्चों।